और चलिए अब बात करते हैं first india की मुहिम पानी एक खोज की। यहाँ लोगों को अपने घर बार जेवरों की चिंता नहीं, एकमात्र सबसे बड़ी चिंता है तो बस पानी की। तभी तो हर परिवार अपनी बेड़ियों यानी कि पानी के छोटे टैंक पर 24 घंटे ताला जड़ना नहीं भूलता। भीषण जल संकट के दौर में यहाँ पानी की हर बूंद हर वक्त ताले में कैद रहती है। बाड़मेर के इस गांव के हर परिवार का दर्द बस पानी ही है। पानी एक खोज अभियान के तहत हमारे सहयोगी मदन कलाल पहुंचे रेगिस्तान में करीब 250 मीटर ऊंचाई पर बसे इस गांव में और ग्राउंड लेवल से लिया जायजा।
first india के पानी एक खोज अभियान के तहत इस वक्त हम आए हैं इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर के नज़दीक अमराली गांव में। यहाँ इस वक्त दोपहरी का समय और 50 डिग्री के करीब टेम्परेचर है, धूल भरी तेज हवाएं चल रही है, रेगिस्तान का पूरा इलाका है। इस वक्त आप देख सकते हैं हम एक टैंकर के पास में बैठे हैं जहाँ से कुछ महिलाएं पानी भरने के बाद में इसे दोबारा से ताला लगा दिया गया है। ये ताला जो है यहाँ के संकट की निशानी है। बेसिकली यहाँ पे जो बेरिया बनी हुई है इस पूरे इलाके में, वहाँ पर लोग ताला लगा कर रहते हैं। अपने घर में भले ही सोने चांदी के जो जेवर होते हैं घर में भले ही ताला नहीं लगाए, लेकिन इस बेरी पर ताला ये अनिवार्य है। इसलिए लगाते हैं कि कोई किसी तरह से यहाँ पर पानी की चोरी नहीं कर ले, क्योंकि हर एक बूंद का यहाँ पर महत्व है। कई महिलाएं जो पानी भरने के लिए आई हुई हैं उनसे हम जानेंगे, यहाँ के जो लोग हैं उनसे जानेंगे कि इस ताले की क्या आखिर क्यों ताला लगाते हैं। बहन जी, यहाँ आपकी इस बेरी पे ताला लगा हुआ है, आखिर ये ताला क्यों लगाते हो आप?
ताला ये लगाऊं कि चोरी करे जाए माड़ू, पानी कड्डे जाए, हजार रुपया टंकर अडे टंकर नो वो कड्डे पर जाए पानी, तिस मरे बच्चों बेचारा तिस मरे रड़े करे लाऊं का पानी, गरीब माड़ू का लाऊं का नहीं लाऊं, तिस मरे हालत गंभीर थी गई।
हाँ। हाँ, हाँ। अच्छा। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ।
तो ये ये जो पानी है यहाँ, ये आप ले जाते हो एक एक मटकी भर के, कैसे इस्तेमाल करते हो? घर में नहाने का कैसे काम करते हो? इतने पानी से कैसे काम चलाते हो?
सत्ता नियम जाए स्नान करा, बच्चों न ले जाए लड़का लड़का पानी पाऊं, हजार रुपया डे टंकर नो, गरीब लोग मर रहे हैं तिस से।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ। ये यहाँ की महिलाओं की पीड़ा है। हमारे साथ में यहाँ के जो बाशिंदे हैं उनसे जानेंगे। भाई साहब, ये ताला लगाना बहुत, शायद राजस्थान में इस तरह का कहीं ट्रेंड नहीं होगा, बेरी पे ताला लगाया गया है, इसके पीछे क्या रीजन है?
साहब, हमारी ऐसी बात है कि मैं गांव अमरानी बोल रहा हूँ, बॉर्डर के पास, कि हमारे पानी की स्थिति बहुत हालत खराब है कि प्यास मर रहा हूँ।
हाँ। हाँ। हाँ।
हजार रुपया टंकी का एक टंकी रावछर से आ रही है।
हाँ, हाँ, हाँ।
टैंकर वाले को बोलते हैं कि सर दो सौ रुपये कम ले, वो बोलता है कि हमारे को पता नहीं, हमारा गांव दूरी है, ऐसी ऐसी बात करके हमारी हालत खराब है, इसलिए ताला लगा हुआ है।
हम्म, हम्म, हम्म।
हमारी लेडीज पानी के लिए कम से कम तीन किलोमीटर उधर बेरी खोदी हुई उधर जाते है, वो पानी नहीं भरने देते, पानी है नहीं कहाँ ले आए।
हम्म। हम्म, हाँ, हाँ।
हमारी हालत हमारे देखो बच्ची
हम्म।
ये बच्चे भी।
इतनी छोटी छोटी बच्ची है, इनको मैं स्नान स्नान कसमा कसमी से स्नान करती है तो पाँच सात दिन में स्नान होती है।
अच्छा।
तो ये गर्मी की मौसम इस गवर्नमेंट को देखने के लिए होदी सूखी हुई है, पानी नहीं, पानी की समस्या बहुत हालत खराब है सब।
हाँ हाँ। हाँ वैसे भी ये इस वक्त गर्मी है, इसके अलावा दूसरे सीजन में यानी साल भर आप कैसे काम चलाते हो?
अब क्या करूँ यार, मजबूरी में क्या करूँ?